अबे सुन मालिक, इस बिल्डिंग का मालिक कौन है? बुलाओ उसे।
क्या करेगी मालिक का? मुझे ही बता दे।
तुझे तमीज वमीज है कि नहीं बात करने की? कैसे बोल रहा है ये?
ओ मैडम, मुझे तो बहुत तमीज है। जब तुम मुझसे बोल रही थी तब नहीं देखा, और जब मैंने बोल दिया तो मुझसे कहने लगी।
अपना ना मुंह बंद कर ले और मुझे ये बता कि तेरा मालिक कहाँ है।
हाँ तो मैडम, मुझे ये बताओ कि आपको मालिक से क्या काम है?
अब क्या मैं तुम जैसे गवारों को बताऊंगी कि मुझे उनसे क्या काम है? तो उनको बुला, मुझे उन्हीं से बात करनी है, समझा तू? और वैसे भी ना तेरे इन कपड़ों में से बहुत बदबू आ रही है, मैं तेरे पास ज्यादा देर खड़ी नहीं हो सकती।
जब तुझे मेरे कपड़ों में से इतनी ही बदबू आ रही है तो फिर तू मेरे पास में खड़ी क्यों हो रही है? जाकर किसी और से पूछ ले, मुझे नहीं पता कहाँ है मालिक।
अबे ओ गवार, ज्यादा एटीट्यूड मत दिखा, मामूली सा नौकर है तू। और रही बात पूछने की, तो यहाँ पर मुझे और कोई दिखाई नहीं दिया, इसीलिए आकर मैंने तुझसे पूछ लिया। अब तू राजी से बता रहा है या फिर दो थप्पड़ लगाऊं तुझमें?
अच्छा तो अब तुम मुझे पीटोगी? तो मैडम, पीटने की तो बात रही दूर की, तुम ना मुझे हाथ भी नहीं लगा सकती।
क्यों, तू यहाँ का मालिक है क्या? हाथ लगाने की तो दूर की बात है, मैं तुझे अभी के अभी नौकरी से निकलवा सकती हूँ, समझा तू?
क्या कहा? नौकरी से? और तुम निकलवाओगी मुझे नौकरी से? अरे मैडम, तुम तो क्या, अगर कोई भी आ जाए ना, वो मुझे नौकरी से नहीं निकलवा सकता। और यहाँ पर खड़े खड़े ना मेरा टाइम वेस्ट मत करो, मुझे पौधों को पानी देना, पानी देने दो, जाकर किसी और से पूछ लो, मैं नहीं बताने वाला तुम्हें।
मुझे लगता है राजी से तू बताएगा नहीं, तुझे नौकरी से निकलवाना ही होगा।
अच्छा, कौन निकालेगा मुझे नौकरी से? निकलवा दो, यहीं पर खड़ा हुआ हूँ मैं, मैं भी देखता हूँ कौन निकालता है मुझे नौकरी से।
तू शायद जानता नहीं है, मेरे जो हस्बैंड है ना, वो इस कंपनी के मालिक के मैनेजर हैं और मेरे हस्बैंड ही इस कंपनी का सारा काम देखते हैं। उनसे बोल के तुझे यहाँ से दो मिनट में निकलवा दूंगी।
अब समझा मैं, तुम वीर की वाइफ हो। अरे मैडम, तुमने मुझे पहले बता दिया होता तो इतनी देर तुम्हें यहाँ पर खड़े होने की क्या जरूरत थी? अरे तुम तो अंदर ऑफिस में जाकर बैठ सकती थी।
जैसे ही मैंने तुझे अपने पति के बारे में बताया, अब आ गई तेरी अकल ठिकाने में। चल अब जल्दी से अपने मालिक को बुला।
मैडम, वैसे सच कहूँ ना तो वीर तो बहुत अच्छा इंसान है, उसके अंदर ना बिल्कुल भी एटीट्यूड नहीं है, लेकिन तुम उसकी वाइफ हो, तुम्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है कि तुम्हारे अंदर ना पैसों का बहुत घमंड है और तुम्हें लोगों की रिस्पेक्ट करना नहीं आता है।
ये तो मेरे पति का नाम कैसे ले रहा है? तू उनका कोई मालिक नहीं है, यहाँ का नौकर है, तो तमीज में रह के बात कर।
देखो मैडम, मैं ना तुम्हारे साथ बहुत तमीज़ से बात कर रहा हूँ, लेकिन तुम बदतमीजी से पेश आ रही हो और बहुत देर होगी तुम्हें मेरे साथ बदतमीजी करते हुए। अगर तुम इसी तरह मेरे साथ बदतमीजी करती नहीं ना तो तुमको बहुत भारी पड़ेगी।
ये किस बदतमीज से पाला पड़ गया मेरा आज। मुझे लगता है तू ऐसे नहीं मानेगा, तुझमें ना दो थप्पड़ लगाने ही पड़ेंगे।
ओ मैडम, रुक जाओ, हाथ उठाने की ना जरूरत नहीं है। शुक्र करो कि वो तो तुम एक लड़की हो, अगर तुम्हारी जगह पर कोई लड़का होता ना तो अब तक तो इस कंपनी से धक्के मारकर बाहर निकाल देता और दो थप्पड़ लगाता अलग। और हाँ, तुम अपने पति का एटीट्यूड दिखा रही हो ना मेरे लिए कि अगर तुम्हारा पति यहाँ पर आ गया तो वो मुझे नौकरी से निकाल देगा और ना जाने मेरे साथ क्या क्या करेगा। तो तुम टेंशन क्यों ले रही हो? मैं वीर को यहीं पर बुला लेता हूँ और फिर देखता हूँ कि तुम्हारा पति मेरे साथ क्या करता है। दो मिनट रुको तुम यहीं पर,
अच्छा तो तू मेरे पति को बुलाएगा, चल ठीक है बुला।
मैं भी तो देखूँ कि तुम्हारा पति मेरे साथ क्या करता है।
हेलो वीर, जरा कंपनी के बाहर आना। अरे वो काम बाद में कर लेना, पहले तू बाहर आ जा। ठीक है।
आने दे उन्हें उन्हें मैं ये भी बताऊँगी कि तू उनके बारे में किस तरह बात करता है।
हाँ सर बताइए, आपने मुझे इतना अर्जेंट क्यों बुलाया? मैं अपना कुछ काम कर रहा था। और काजल तुम तुम यहाँ पर किस लिए आई हो? कोई काम था क्या?
वीर, कौन है ये?
सर ये मेरी वाइफ है और आपकी ना बहुत बड़ी फ़ैन है और मुझसे बोलती थी कि आप जिस कंपनी में काम करते हो ना, मुझे उस कंपनी के मालिक से मिलना है। और देखो आज अचानक से मुलाकात हो गई।
वीर, तुम पागल हो गए हो, तुम इस मालिक को सर क्यों बोल रहे हो?
काजल तुम पागल हो गई हो क्या? ये माली नहीं है बल्कि इस कंपनी के मालिक हैं जिनसे तुम मिलना चाहती थी।
क्या यही इस कंपनी के मालिक हैं? ये मैंने क्या कर दिया?
ऐसा क्या कर दिया काजल तुमने जो तुम इतना शौक हो रही हो?
वीर रुको, मैं तुम्हें सब कुछ बताता हूँ। जब तुम्हारी वाइफ इस कंपनी के अंदर आई थी ना, तो उस टाइम पर मैं पौधों को पानी दे रहा था, तो ये ना मुझसे इस कंपनी के मालिक के बारे में पूछ रही थी। तो मैंने भी पूछा इनसे कि क्या काम है इस कंपनी के मालिक से तुम्हें, तो इनको लगा कि मैं यहाँ का माली हूँ, पौधों को पानी देता हूँ। तो ये ना मुझे यहाँ का माली समझने लगी और इन्होंने ना जमकर मेरी बेइज्जती की जितनी ये कर सकती थी, और मुझसे बोल रही थी कि इस कंपनी के मैनेजर मेरे पति हैं, मुझे दो मिनट में नौकरी से निकलवा देंगे। मैडम अब तो देखो तुम्हारे पति भी तुम्हारे सामने आ चुके हैं, तो निकलवा दो मुझे नौकरी से।
क्या काजल तुम सर के साथ में इतनी बदतमीजी से बोल रही थी? सर आपके बारे में भी ठीक से जानती नहीं है ना, आपको देखा नहीं है और आपसे मिली भी नहीं है, पहली बार है इसलिए ऐसा बोल रही थी। इसकी तरफ से मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, प्लीज़ इसे माफ़ कर दो।
वीर, देखने पहचानने और मिलने की बात नहीं है। अगर मैं इस कंपनी का मालिक हूँ तो तुम मुझसे बोल रहे हो कि तुम्हारी वाइफ से गलती हो गई। अगर यहाँ पर हमारी कंपनी का मालिक ही होता और वो पौधों को पानी दे रहा होता तो तुम्हारी बीवी को कोई हक नहीं है कि वो उसकी बेइज्जती करें, क्योंकि इज्जत ना सभी इंसान की होती है। इज्जत हमेशा गरीब या अमीर को देख करके नहीं की जाती है, इज्जत तो हमेशा हर इंसान की करनी चाहिए हमारे लिए, क्योंकि जिसके अंदर इंसानियत होती है ना वो इंसान हर किसी की इज्जत करता है। और तुम्हारी वाइफ को देखकर तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके अंदर ना बहुत घमंड है, इन्हें किसी की इज्जत करना नहीं आता है। मैडम अगर मैं चाहूँ तो तुम्हारे पति को अपनी इस कंपनी से ना अभी कभी बाहर निकाल सकता हूँ तुम्हारी हरकतों की वजह से। अभी थोड़ी देर पहले मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम मेरे साथ जो बदतमीजी कर रही हो वो तुम्हें भारी पड़ सकती है। बताओ निकालूं तुम्हारे पति को यहाँ से नौकरी से? और हाँ, इनको ना फिर दूसरी कंपनी में नौकरी भी नहीं मिलेगी।
नहीं नहीं सर, ऐसा मत कीजिए, इन्हें नौकरी से मत निकालिए। मैं माफ़ी मांगती हूँ, मैंने जो गलती की है वो माफ़ी के तो लायक नहीं है, लेकिन प्लीज़ सर मुझे माफ़ कर दीजिए।
सर मेरी वाइफ से बहुत बड़ी गलती हो गई है और उसे अपनी गलती का पछतावा भी है, इसलिए प्लीज़ उसे माफ़ कर दीजिए।
वीर, तुम्हारी वाइफ को ना अभी बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है, तो इनके लिए ना इंसानियत का पाठ पढ़ाओ, क्योंकि आज के बाद ये किसी की इस तरह से बेइज्जती ना करें, क्योंकि इनको ना बेइज्जती करने का कोई हक नहीं है।
सर मैं आपसे वादा करता हूँ आज के बाद किसी के साथ ये ऐसा नहीं करेगी, मैं इसको समझा दूंगा।
चलो ठीक है, तुम अपनी वाइफ को लेकर यहाँ से जाओ, मैं पौधों को पानी दे करके आता हूँ।
ठीक है सर, thank you. चलो काजल।